इस किया वोलू अब बस एक ही अब लगता है कि अभी आपके सामने मैंने से साप से बात किये उन्होंने बोला कि मैं साम तक आपको बताता हूं क्या होगा क्या रिपोर्ट आया अब 6 तारीक व्ले रिपोर्ट 11 तारीकों जो सेंपल गया अच्छे तारीक वाला सेंपल एगा रख गया तो ऐसे भी वो निगेडिव निगलता और अभी जो 14 तारीकों गया है यहां पर 15 तारीकों लोग गया नो मंडल से तो उसका रिपोट आ गया 17 कोई अब पता नहीं यह मेरे साथ ही ऐसा क्यों हो रहा है यह सेकेंड टाइम है और चौदर तारीकों एक सो तेरो लोगों का हम लोगों ने सेंपल भी जाया है बात हुई परवारी तो बोले के हम लोगों सेंपल पटना पोंचवा दिये हैं यानि कि 15 तक पहुंच गया था तक हम से कम 24 घंड़ा में तो आज आज एना चीए ताज पच्वा दिन हो गया चौ हमारे जो समाज का चौथा सम मीडिया है मुझे लगता है मीडिया अभी एक कोश्चन करें सरकार से कि बार बार यह मेरे साथ ही ऐसा क्यों हो रहा है क्या मैं इस बिहार के रहने वाला नहीं हूं क्या क्या मैं इस बिहार के आम आदमी से मैं अलग हूं क्या तो अब यह सवा अब सब्सक्राइब कर दे और मीडिया को सवाल कर दे सरकार के सिस्टम से कि स्वास्थ विभात कर क्या रही है अब उसमें मुझे नहीं लगता कि मुझे ज्यादा बोलना चीए मुझे मुझे तो अब तो हम मैं कह सकता हूं कि मेरे साथ अगर बार बार ऐसा हो रहा है इसका मत अब भावी मुख मंद्री जो अमरे तिसी आदव जी हैं अगर यह समुद्दे को बार बार उठाएं तो कहीं ने कहीं हो सकता है कि इसमुद्दे को ले करके कि यह तिसलिए मैं इंका रिपोर्ट जल्दी नहीं दूंगा भले इंको कुरोना हो जाए या जो भी हो जाए इस उस दिन साहर के 113 लोग का रिपोर्ट का सिंपल गया है अब इसका जबा मेरे पास तो नहीं है